गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। पहले अपने EVS का लेसन वन किया था my family. मैंने आपको पहले यहाँ से रीड करवाया था अ फैमिली से लेकर डॉटर तक। ओके, करवा आज मैं आपको सबसे पहले करवाऊंगी एक्टिविटी। सबसे पहले देखो, write name of your father. सबसे पहले आप इसमें अपने पापा का नाम लिखोगे। सेकंड नंबर पे है write name of your mother. इसमें आप अपनी मम्मी का नाम लिखोगे। ओके, आज मैं आपको अब यहाँ से लेसन रीड कराऊंगी। ये देखो, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है? दिस। क्या लिखा है? This is a B I G big family. This is a big family. यह एक बड़ा परिवार है। देखो, एक इस पिक्चर में एक बिग फैमिली दिखाई गई है। Next line, this family has ten members. This family has ten members. देखो, इस परिवार में टेन मेंबर्स हैं। देखो, इस पिक्चर में टेन मेंबर्स दिखाए गए हैं। इसमें क्या है? दादा दादी, फादर मदर, अंकल आंट और कजन्स। ओके, देखो कितने मेंबर्स दिखाए हैं? Ten member. Next line, U N C L E uncle, A U N T aunt, C O U S I N S cousins and G R A N D grand, P A R E N T S parents, live L I V E live, T O G E T H E R together, uncle aunt. Uncle aunt क्या होते हैं? चाचा, चाचा चाची या फिर ताऊ जी ताई जी। कजन्स चचेरे भाई बहन। ग्रैंड पेरेंट्स दादा दादी।
जैसे इसमें चाचा जी, चा, चाची जी या फिर ताऊ जी, ताई जी, चचेरे भाई बहन और दादा दादी इकट्ठे रहते हैं। Okay. S U C H, such a family is called a J O I N T, joint family. Such a family is called a joint family. ऐसे परिवार को संयुक्त परिवार कहलाता है। ऐसा परिवार संयुक्त परिवार कहलाता है। देखो देखो सारे मेंबर्स आ गए ना इस फैमिली में, तो ये क्या है? एक संयुक्त परिवार है। ओके, ऐसे ही आपकी आपकी फैमिली में देखो, आप अगर आपने मम्मी पापा और आप रहते हो तो कौन सी फैमिली होगी? Small family. अगर आपके साथ दादा दादी रहते हैं, अंकल आंट रहते हैं और कज़न्स रहते हैं, वो कौन सी फैमिली है? Joint family, big family. Okay, देखा बच्चों, आपने ये लेसन कंप्लीट कर लिया है। स्टार्टिंग से लेके एंड तक मैंने आपको लेसन रीड करना सिखा दिया है। ऐसे ही मैं आपको एक एक्टिविटी दे रही हूँ, ठीक है। पेरेंट्स ध्यान दें कि ये एक्टिविटी आप अपने बच्चों को अपनी मदद से, अपनी हेल्प के साथ पहले बच्चे को ये ट्री ड्रॉ करके दोगे। इसमें आप ट्री स्केच पेन के साथ आप ड्रॉ करके देना बच्चे को। जहाँ ब्लैंक है आप बच्चे को वहाँ पे ब्राउन कलर करवा सकते हो। ओके, जहाँ मैंने लीव्स बनाए हैं वहाँ पे ग्रीन कलर आप बच्चे से करवा सकते हो। ओके, और जहाँ मैंने ये शो किया हुआ, मैंने ये ये पिक्चर्स बनाई हुई है, मैंने फ्रूट्स शो किए हुए हैं ना, आप इसमें अपने फैमिली की पिक्चर चिपकानी है। इसमें father, mother, grandfather, grandmother, ठीक है, और इसमें आप, आपकी फ़ोटो हो सकती है, आपकी बहन की फ़ोटो हो सकती है, ठीक है। आपको अपने फैमिली मेम्बर्स की इसमें फ़ोटो चिपकानी है, ठीक है। और इसमें पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगी, इसमें आप ब्राउन पेपर भी यूज़ कर सकते हो। ब्राउन पेपर की कटिंग करके इसको अकेले दे सकते हो बच्चों को। Okay, thank you.